ही समरत परमात मार है निरगुन निरंकार तू करता है जगत का तू सब का अधार कन कन में है बस रहा तीरा रूप अपार तीन काल है सत तू लिठ्या है संसार घट घट वासी है प्रभू अविनाशी करता दया से तेरी हो सभी भवसागर से पात निराकार साकार तू जग के पालन हाँ वे अन्त महिमा तेरी दाता परंपार परमतिता परमातिमा सब तेरी संतार भला करो सबका प्रभू सबका हो कल्या भला करो सबका प्रभू सबका हो कल्या साथ संद्य जी प्यार से कहना धाननकार जी मुंबई जोन का आज जहां समागम रूप ये सबीन ने सिकानन लिया और कैसे फिर जहां पिछले कुछ महीनों से ये हफते में तीन दिन जिसमें फ्राइडे इंडिया के बाहर की सत्संग और वेंस्देश को भारत वर्ष से तो आज जहां ये उस रूप में तो आखरी जोनल टूर है जो अब देश विदेश सभी के उस रूप में तो पूरन हो गए आज तो दातार ये किरपा करे कि अब फिजिकली हर जगे जाकर आप संदों के वीच पहुँचकर सत्संग का आनन लिया जाए और कैसे हर एक संद के मन के भाव यही रहे कि ये निराकार ये सच्चाई इसको पहचान ले और अपने आप ही खुद की पहचान हो जाती है तो कैसे हमने हमेशा जहां पूरे संसार के लिए एक अच्छा इनसान बनना है खुद के लिए भी और सभी के लिए ही तब ही ये जो आज पंगती भी दासी के स्टेज के पीछे कि मानव को मानव हो प्यारा एक दूसरे का बने सहारा कि फिर एक हर इंसान को दूसरा इंसान प्यारा कैसे लग सकता है वो जब पीच में प्रमात्मा देख लेते हैं तो फिर सभी अपने सभी प्यारे लगते हैं और जो ये सेकंड स्टेज की बात है कि फिर हमने एक दूसरे का सहारा बनना है तो वो सहारा कैसे बन सकते हैं तो वो अपने आपको अगर हम दिन में देखें कि चाहे हम कितने भी विजी हूँ तो छोटी छोटी चीजें किसी के लिए समय निकालना चाहे कभी अपना भी दिन अगले दिन सुभा अर्ली स्टार्ट होता है पर किसी के लिए अगर हम उपस्तित हो सकें चाहे अपनी मीन साक्रफाइज उसमें होए या फिर पूरे दिन में अगर ये लगे कि हमने कैसे अपने आपको एक दूसरे के लिए हमेशा रेडी रखना है कि हर किसी की जहां जैसी जरूरत है तो हम सेवा अपनी अर्पन कर सकें क्योंकि उसको अगर हम एक मदद का भाव मन में लाएंगे तो हर कोई जहां अपना है कोई पराया नहीं मदद तो पराया रूप ले लेती है पर सेवा एक समर्पित रूप होती है तो ऐसे ही ये समर्पित भाव से संत हमेशा जहां सेवा करते आए हैं सत्संग से एक संत मती हर एक की भाव सुनने का भी मौका मिलता है अपने भी ये संतों के साथ जब शेर होते हैं thoughts तो कैसे फिर एक अपने अंदर की clarity और बढ़ जाती है अपने अंदर के गुण multiply हो जाते हैं अपने जीवन में अपने पलपल में हम और अच्छे से अपने केद संसार को एक positively established कर पाते हैं एक खुद को भी जहां वो एहसास आता है कि जो है इस परमात्मा का दिया बहुत ही खुबसूरत हर पल ये पूरी जिंदगी का और वहां एक दिल हमेशा उत्साहित रहता है कि पूरे संसार को ही कैसे हम और जादा अनन दे सकें और जादा खुश कि दे सकें किसी के लिए किस तरह एक अपने आपको समर्पित रूप में उनके लिए भी कुछ कर सकें तो कैसे मन में भी पिर ये निरंकार ही हर समय हर पल इसी का चेता इसी का ध्यान ये समर्ण रूप में भी तो हर कोई जहां अपने जीवन में यही बात कि अपने आपको जहां ठीक रखा जाए कोई गलती होने पर अपने आपको कोसने की बजायदातार से बख्षवाना कि ये आगे से ना हो और वही संसार के हर इंसान के लिए दिल से ये कामना कि हर कोई हमेशा इस ही जीवन में जो जिन्दगी के हर पल है उनको कैसे हर पल को तोटालिटी में हर पल को पूरन रूप में एक अच्छे रूप में ही जीए जाए और किस तरह हम अपने दिमाग पे कोई ऐसी बात को हावी न होने दें जो हम इंसान तो हैं पर हमारी इंसानियत कम कर दें तो एक इंसान का असली रूप ये इंसानियत हर एक में जहां हर पल छलके और वो संभ कब भी तब जब ये निराकार परमात्मा इस भगवान का हमेशा एक एहसास मन में होता है और फिर अपने आप ही एक भैतर इंसान बनने की चाह हमेशा लगी रहती है तो जहां बहुत ही सारे गुनिस संसार में हैं हम जहां पे ये कंकं से भी शिक्षा लेते हैं अपनी लाइफ में प्राक्ट्रिकल स्पिरिच्वालिटी भी जीते हैं तो ऐसा करते हुए अपने आपको सुधारने के लिए बहुत ही ये हमारे पास पल हैं जीवन के और दिन के क कुछ पल और कुछ नया अच्छा सीखके आगे की जीवन को सुख्मई किया जा सकता है वहीं हर पल अपने अंदर के ये जो नेगिटिव भाव हैं उनको भी अपने अंदर से एक निकाला जा सकता है तो अगर हम यही समझ लें कि एक दिन अभी से आज से ही अगर अपने आप क के बारे में उस तरह अनलाइज करके कि हमें और क्या सीखना है और क्या अपने मन के भाव गवाने हैं उसी पे अगर ध्यान दें और हर दिन फिर इसी प्रकार चलता रहे तो फिर हमारे पास समय ही नहीं है कि किसी दूसरे की खामी देखें और जब भी कुछ दिखे भी तो पिर यही भावाए कि यह चीज अगर इनकी हमें पसंद नहीं आई दातार किर्पा करना कि यह अब गुण हमारे अंदर ना आ जाए तो इस तरह अपने आपको जहां सही रखना है वहां कोशिश हर किसी को भी हम अपने कर्मों द्वारा संभाल पाएं साथ संगत जी धानेंग आई चीज तीरियो ते सहारा तीरा तर्मने गुण हमावा कही अब तारिं तीरे की दाता दिन राती दुणे गावा कही अब तारिं तीरे की दाता तुझे निरंका तुझे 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 तुझे निर तू है दाता बक्षण हार निर्यम गुण नाचीतार तू ही निर्मकार तू ही तू ही निर्मकार तेरा रूप है संसार तेरा रूप है संसार, सबका भला करो करतार, मेरी मंग है दातार मेरी मंग है दातार, तु ही निरंकार, एक दू ही निरंकार मेरा डोले ना अत्वार, मेरा डोले ना अत्वार बक्षो शर्दा पगती प्यार, करावै संता ना सत्कार तु ही निरंकार, एक दू ही निरंकार तु ही निरंकार सद्गुरु माता सुदिक्षा सबिंदर हर देवजी महराज कीजे निरंकारी राज माता गुर्बचन अवतार कीजे प्यार से बोलिये निरंकार जी प्यार से बोलिये निरंकारी राज माता गुर्बचन अवता गुर्बचन अवता गुर्बचन अवतार कीजे